नमस्कार, जय हिंद। The knowledge care में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आ, एक बार फिर से आपकी सेवा में उपस्थित हैं। आज का हमारा टॉपिक है भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष का तीसरा चरण। जी हाँ, दो चरण हम देख चुके हैं। पहला चरण 1885 से 1905, उसके लिए एक वीडियो हमने बनाया। दूसरा 1905 से 1919 और तीसरा है 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस। ये थोड़ा सा लंबा है चूँकि 28 सालों का संघर्ष और इम्पोर्टेंट संघर्ष है इसमें, तो इसको हम दो या तीन तीन पार्ट में करके इसको देखेंगे। छोटा-छोटा वीडियो बनाने का प्रयास करेंगे ताकि आपको भी कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिले। वैसे 20 या 30 सेकेंड के, तीस मिनट के वीडियो में ही बहुत सारी जानकारियाँ छुपी होती है। अगर आप इसको देखेंगे, पूरा देखेंगे तो ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। तो आज के इस वीडियो में हम आठ टॉपिक पे चर्चा करेंगे, जिसमें गांधी जी का दक्षिण अफ्रीका से आगमन और गांधी जी के दक्षिण अफ्रीका से आगमन में हम तीन आंदोलन उनका देखेंगे, चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल और खेड़ा सत्याग्रह। दूसरा हम रॉलेट एक्ट देखेंगे, 1919 का रॉलेट एक्ट, जिसको काला कानून कहा गया। तीसरा जालियांवाला बाग हत्याकांड देखेंगे, 13 अप्रैल 1919। चौथा हम लोग खिलाफत आंदोलन देखेंगे। पांचवा असहयोग आंदोलन 1920 से 1922, जो चौरी चौरा कांड के बाद स्थगित हो गया। छठा चौरी चौरा कांड देखेंगे। सातवां स्वराज पार्टी का गठन देखेंगे, 1923 में गठन हुआ था, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर बनाया था। और आठवां क्रांतिकारी आंदोलन का दूसरा चरण 1924 से 1934। आज हम यहाँ तक देखेंगे। सबसे पहले महात्मा गांधी के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। महात्मा गांधी, मोहनदास करमचंद गांधी इनका पूरा नाम था। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। इनके पिताजी का नाम था करमचंद गांधी और माताजी का नाम था पुतलीबाई। पिताजी का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई। इनका विवाह 14 वर्ष की अवस्था में अठारह सौ तिरासी में कस्तूरबा गांधी के साथ हुआ और इनके चार पुत्र हुए, जिनको मैंने ट्रिक दिया है एच डी एम आर। ठीक है, एच डी एम आर मतलब हीरालाल, हीरालाल सॉरी हरीलाल, देवदास, मनीलाल और रामदास। या आप ऐसे एच एम आर कर लें, एच एम डी आर ज़्यादा सटीक रहेगा। ठीक है, H M D R, Harilal, Manilal, Devdas, Ramdas. ठीक है, अब सटीक हो गया। अठारह सौ नवासी से नवासी से अठारह सौ इक्यानवे तक उन्होंने इंग्लैंड में रहकर कानूनी पढ़ाई की। दो साल ये लंदन गए थे लॉ की पढ़ाई करने। अठारह सौ बिरानवे में दक्षिण अफ्रीका के एक व्यापारी दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी के लिए कहाँ चले गए? दक्षिण अफ्रीका चले गए। दो साल इन्होंने लॉ की पढ़ाई की और अठारह सौ बिरानवे में ये कहाँ चले गए? दक्षिण अफ्रीका केस लड़ने के सिलसिले में। उसके बाद ये 2015 में सॉरी 1915 में भारत लौटते हैं। गांधी जी दक्षिण अफ्रीका गए तो वहाँ भी इन्होंने बहुत कुछ किया।
मोस्ट इम्पोर्टेंट अठारह सौ चौरानवे में इन्होंने नटाल कांग्रेस की स्थापना की। कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में। कई बार पूछा गया है कि नटाल कांग्रेस की स्थापना किसने की, तो वो गांधी जी ने किया। 1903 में इन्होंने इंडियन ओपिनियन नामक साप्ताहिक पत्र का प्रकाशन किया। 1904 में इन्होंने फिनिक्स आश्रम की स्थापना की। 1910 में टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना की। गांधी जी 1915 में 9 जनवरी 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए और इसी 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। वे फरवरी मार्च 1915 में शांति निकेतन में रहे, जहां रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको महात्मा की उपाधि दी। गांधी जी ने भी रविन्द्रनाथ को गुरुदेव कहा। ठीक है, एक्सचेंज हो गया, पदनाम का एक्सचेंज कर लिया इन्होंने। टैगोर ने इनको महात्मा कहा तो इन्होंने टैगोर को गुरु कहा, गुरुदेव कहा। ठीक है, गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु माना। किसको? गोपाल कृष्ण गोखले को। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को कैसर हिंद की उपाधि दी, कैसर हिंद की उपाधि प्रदान की थी। और इनको भर्ती करने वाला सर्जन तो कहा ही गया था, बार बार हम रिपीट करते रहे हैं। गांधी जी ने अपनी पुस्तक हिंद स्वराज में स्वराज की विस्तृत व्याख्या की थी। स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। स्वराज शब्द का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में प्रयोग हुआ था, कलकत्ता अधिवेशन में, जो कि आपका हुआ था उन्नीस सौ छह का अधिवेशन था, वो दादा भाई नौरोजी ने उसकी अध्यक्षता किया था। इन्होंने नवजीवन, जो गुजराती भाषा में, यंग इंडिया अंग्रेजी भाषा में, ये मिलान करने वाले प्रश्न में आ जाते हैं। नवजीवन जो है वो गुजराती भाषा में, यंग इंडिया अंग्रेजी भाषा में। इसके पहले इंडियन ओपिनियन लिखा था इन्होंने, कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में। नटाल कांग्रेस की स्थापना कब की? अठारह सौ चौरानवे में। फिनिक्स आश्रम की स्थापना कब की? 1904 में। कहाँ किए? दक्षिण अफ्रीका में। ये सब इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में किए थे। ठीक है, 1904 में फिनिक्स आश्रम और 1910 में टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना की। इन्होंने जो है अपनी आत्मकथा लिखी थी, the story of my experiments with truth. Most important किताब है, कई बार पूछा गया है। The story of my experiment with truth के लेखक कौन है? गांधी जी। हरिजन पत्रिका का भी इन्होंने प्रकाशन किया था। हरिजन शब्द इन्होंने दिया था 1933 में हरिजन पत्र का प्रकाशन किया। गांधी जी का सबसे प्रिय भजन था वैष्णव जन को तैनु कहिए, वैष्णव जन को तैनु कहिए, इसकी रचना नरसिंह मेहता ने की थी और ये इनका सर्वप्रिय भजन था।
गांधी जी ने अहमदाबाद में साबरमती नदी के किनारे साबरमती आश्रम की स्थापना की थी। इनकी हत्या 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने दिल्ली के बिरला भवन में प्रार्थना सभा में जाते हुए कर दी थी। भारत में 1917 में 1917 में 1918 के बीच 1917 और 18 के बीच गांधी जी ने तीन संघर्ष किए। इनका पहला संघर्ष चंपारण सत्याग्रह, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है 1917 में हुआ था। वहाँ पर इन्होंने तिनकठिया प्रणाली के विरोध में यह आंदोलन किया था। और इसमें क्या होता था कि एक बीघा खेत में से तीन कट्ठा खेत पर जो है नील की खेती करना अनिवार्य था, बाध्य रूप से करना ही पड़ता था, जिसके बाद खेत बंजर हो जाता था और नील की खेती करने पर किसानों को उस हिस्से का लाभ भी नहीं मिलता था उस हिसाब का, और उसके बजाय उनका ज़मीन जो है बंजर होते जा रहा था। गांधी जी को चंपारण आने का न्योता राजकुमार शुक्ल ने दिया था, जो कि 1916 के अधिवेशन में चूँकि गांधी जी वहाँ पर गए थे, जब इन्होंने वहाँ पर भाषण देना स्टार्ट किया था तो सभी पब्लिक वहाँ से उठकर चले गए थे, क्योंकि उस समय ये उतना पॉपुलर नहीं हुए थे। उन्नीस सौ पंद्रह में तो भारत आए ही थे। तो राजकुमार शुक्ल के कहने पर ये चंपारण गए थे, ठीक है, और वहाँ पर चंपारण सत्याग्रह किया। उसके अब उसके बाद इनका दूसरा जो आंदोलन रहा वो अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल आंदोलन रहा। मिल मजदूरों और मिल मालिकों के बीच जो है प्लेग बोनस को लेकर विवाद था, ठीक है। गांधी जी के अनशन के बाद मिल मालिकों ने 35% का बोनस देना स्वीकार किया था। प्लेग कमिश्नर की हत्या जो है, प्लेग कमिश्नर रैंड और एमहर्स्ट की हत्या चापेकर बंधु ने की थी, आपको याद होगा। तो यही प्लेग बोनस का ही विवाद यहाँ पर यहाँ पर भी था अहमदाबाद में। उसके बाद तीसरा है खेरा सत्याग्रह। एक बार का कालक्रम के हिसाब से पूछा गया था दरोगा में, जो प्रश्न काफ़ी कंफ्यूज किया था कि पहले अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल की पहले खेरा सत्याग्रह, चूँकि दोनों अठारह में हुआ। तो पहले अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल हुआ, बाद में खेरा सत्याग्रह हुआ। खेरा के किसान फसल नष्ट हो जाने के कारण लगान नहीं देना चाहते थे, लेकिन सरकार इसके लिए तैयार नहीं थी। सरकार तो जानती है, सरकार को क्या मतलब है कि फसल नष्ट हो जाए या आपदा पड़ जाए, कुछ भी हो जाए, उसको टैक्स चाहिए। गांधी जी विट्ठल भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल और इंदुलाल याग्निक के साथ खेरा पहुँचे और किसानों का समर्थन किया और इसके परिणाम स्वरूप सरकार को झुकना पड़ा। तो गांधी जी का तीन आंदोलन हमने देखा, चंपारण सत्याग्रह, अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल 1918, खेरा सत्याग्रह 1918, जिसमें इन्होंने इंदु इंदुलाल याग्निक, वल्लभ भाई पटेल, विट्ठल भाई पटेल के साथ वहाँ पर आंदोलन किया। रॉलेट एक्ट 1919 की बात करें तो बढ़ती हुई क्रांतिकारी गतिविधियों को कुचलने के लिए सरकार को रॉलेट समिति के सुझाव पर रॉलेट एक्ट, या इसका पूरा नाम है the anarchical and revolutionary crime act, ठीक है। इसमें सीधा सीधा था कि अगर आपको किसी पे शक हो रहा है कि यह विद्रोह करने वाला आदमी है तो उसको पकड़ के जेल में ठूस दीजिए। इसको बिना वकील बिना दलील वाला कानून कहा गया और इसको इसीलिए काला कानून कहा गया कि यहाँ पर कोई अपील, कोई दलील, कोई वकील काम नहीं कर रहा था। इसके तहत अंग्रेज सरकार जिसको चाहे बिना मुकदमा के जेल में बंद कर सकती थी, इसलिए इसको बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील वाला कानून कहा गया। स्वामी श्रद्धानंद ने 30 मार्च 1919 को दिल्ली में आंदोलन की कमाल कमान को संभाला। 30 मार्च 1919 को स्वामी श्रद्धानंद ने। जालियांवाला बाग हत्याकांड की बात करें तो 1919 में हुआ और इसी के खिलाफ, रॉलेट एक्ट के खिलाफ ही जालियांवाला बाग विद्रोह, जालिया रॉलेट एक्ट के खिलाफ ही जो है अमृतसर में, अमृतसर के बाग में एक जनसभा, विशाल जनसभा बुलाई गई थी, जहां पर जो है ज़्यादा भीड़ उमड़ पड़ी और उसके बाद जो है आ, पंजाब का उस समय का जो लेफ्टिनेंट था सर माइकल ओ डायर ने, उसने लोगों पर गोलियां चलवाने का आदेश दे दिया और यह बैसाखी पूर्णिमा का दिन था जो यह घटना 13 अप्रैल 1919 को एक खूनी दिन के रूप में तब्दील हो गया। यहाँ पर सैफुद्दीन किचलू, कांग्रेस के दो नेता सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल मलिक की गिरफ्तार, सब डॉक्टर सत्यपाल की गिरफ्तारी के खिलाफ ये जनसभा किया गया था। सभा स्थल पर मौजूद जनरल डायर ने बिना किसी सूचना के ये गोली चलाया था। आर ई एच डायर ने आदेश दिया था माइकल ओ डायर ने, जिसके बाद उधम सिंह ने 13 मार्च 1940 को जो है किसको, माइकल ओ डायर को लंदन में घुसकर उसकी हत्या कर दी, उसके घर में घुसकर उसकी हत्या कर दी उधम सिंह ने। सभा स्थल पर मौजूद जनरल डायर ने बिना किसी सूचना के भीड़ पर गोलियां चलवा दी और 1000 से ज़्यादा लोग यहां पर मारे गए। इस हत्याकांड के विरोध में क्या रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइट की उपाधि वापस कर दी। शंकरन नायर ने वाइसराय की कार्यकारिणी के सदस्य पद से इस्तीफा दे दिया। दो मोस्ट इंपोर्टेंट बात, शंकरन नायर जो है वो वाइसराय की कार्यकारिणी से इस्तीफा दे दिए, रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइट की उपाधि वापस कर दी। सरकार ने हत्याकांड की जांच के लिए हंटर आयोग गठित किया और उधर कांग्रेस ने भी मदन लाल मोहन मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में जो है एक कमेटी का गठन किया। दोनों ने जांच किया, जिसमें हंटर आयोग ने क्या जवाब दिया। हंटर आयोग का कहना था कि जो डायर को उचित लगा वही किया, जबकि इन लोगों ने कहा कि जानबूझकर ऐसा किया गया। और जो हंटर आयोग है उसके हिसाब से 300 लगभग तीन सौ नवासी का ही आंकड़ा दिया गया, जबकि हज़ार से ज़्यादा लोग मारे गए। ये जो हंटर आयोग थे उसमें चमनलाल सीतलवाड़, साहबजादा सुल साहबजादा सुल्तान अहमद और जगत नारायण, तीन भारतीय सदस्य थे और पांच अंग्रेज थे। उसके बावजूद, भारतीयों के होने के बावजूद जो है रिजल्ट भारतीय के पक्ष में मतलब नहीं दिया गया, डायर को ही सही ठहरा दिया गया।
खिलाफत आंदोलन की बात करें, भारत के मुसलमान तुर्की के सुल्तान को खलीफा मानते थे। भारत के मुसलमान जो है वो तुर्की के सुल्तान को अपना खलीफा मानते थे। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने एक मई 1920 को एक सीवर्स की संधि हुई और उसके द्वारा तुर्की का विभाजन कर दिया गया। इसके खिलाफ जो है इसी आक्रोश में 17 अक्टूबर 1919 को खिलाफत दिवस मनाया गया। 23 नवंबर 1919 को दिल्ली में खिलाफत आंदोलन का अधिवेशन हुआ और ये हुआ किसकी अध्यक्षता में? गांधी जी की अध्यक्षता में। ठीक है, गांधी जी मुसलमानों के पक्षधर बहुत शुरू से ही थे। 23 नवंबर 1919 को दिल्ली में खिलाफत आंदोलन का अधिवेशन हुआ और उसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की। 20 जून 1920 में इलाहाबाद में हिंदू मुस्लिम नेताओं की एक संयुक्त बैठक हुई और असहयोग आंदोलन चलाने का निर्णय लिया गया यहीं से कि हम लोग असहयोग यानी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चलाएंगे। असहयोग आंदोलन चलाने का निर्णय जो है 1920 में, सितंबर 1920 में कलकत्ता के एक विशेष अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता कौन कर रहे थे? लाला लाजपत राय कर रहे थे। लाला लाजपत राय के अध्यक्षता में कलकत्ता में एक विशेष अधिवेशन बुलाया गया सितंबर 1920 में, और यहीं पर प्रस्ताव पेश किया गया कि असहयोग आंदोलन चलाया जाएगा और इसका प्रस्ताव गांधी जी ने खुद पेश किया। 1920 का ये तो विशेष अधिवेशन में प्रस्ताव ले लिया गया, लेकिन 1920 के नागपुर अधिवेशन में इस प्रस्ताव को पारित कर दिया गया, जो जनरल जो चलता था। हम लोग भी यहाँ पे आम सभा, ग्राम सभा करवाते हैं, फिर विशेष ग्राम सभा करवाते हैं, विशेष मुद्दों पर विशेष ग्राम सभा करवाते हैं। वैसे तीन माह में एक बार ग्राम सभा करवानी होती है। नागपुर अधिवेशन के समय अध्यक्ष थे विजय राघवाचार्य। ये प्रश्न पूछा जा सकता है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में जो है असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हो गया, वो हुआ 1920 के नागपुर अधिवेशन में और इसकी अध्यक्षता विजय राघवाचार्य कर रहे थे। प्रस्ताव आया कब, पेश कब हुआ, तो वो कलकत्ता के विशेष अधिवेशन में, जिसकी अध्यक्षता लाला लाजपत राय कर रहे थे। किन्होंने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पेश किया? महात्मा गांधी ने पेश किया। गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू किया गया और इसी दिन बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु हो गई। तिलक स्मारक के लिए तिलक स्वराज कोष की स्थापना की गई। तो दुखद हो गया कि असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू किया गया और इसी दिन बाल गंगाधर तिलक जी दम तोड़ दिए। गांधी जी ने ब्रिटिश शासन द्वारा दी गई उपाधि कैसर हिंद, जुलू युद्ध पदक एवं बोअर पदक, कौन कौन सा? कैसर हिंद की उपाधि इन्होंने लौटाई, जुलू युद्ध पदक और बोअर पदक की उपाधि इन्होंने लौटा दी। इसके अलावा जमुनालाल बजाज ने राय बहादुर की उपाधि लौटा दी, यानी उपाधि लौटाने का सिलसिला चल रहा था। विदेशी वस्त्रों की होली जलाए जाने को रविंद्रनाथ टैगोर ने निष्ठुर बर्बादी कहा। विदेशी वस्त्रों को जलाने, होली मतलब इकट्ठा करके उसको जलाया जाने लगा, इसको गांधी रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा कि ये निष्ठुर बर्बादी है और कुछ नहीं है। चौरी चौरा कांड की बात करें तो चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर हुआ। कई बार पूछा गया है कि चौरी चौरा स्थान कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में है, गोरखपुर में। आंदोलनकारियों ने पुलिस के 22 जवानों को थाने के अंदर जिंदा जला दिया था और इसके बाद गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। गांधी जी ने 12 फरवरी को बैठक बुलाई, 12 फरवरी बारह उन्नीस सौ बाईस को बारदोली में बैठक बुलाई और वहाँ पर कहा कि असहयोग आंदोलन को वापस ले ले, क्योंकि गांधी जी अहिंसा पे विश्वास करते थे, सत्य पे विश्वास करते थे, वो कभी भी हिंसा बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, तो उन्होंने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया। अब जैसे ही असहयोग आंदोलन वापस लिया, गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया और इनको छः वर्ष का जेल सुना दिया गया 10 मार्च 1922 को। समझ में आ गया इनको। 10 मार्च 1922 को इनको असंतोष फैलाने के आरोप में छः वर्ष की सजा सुना दी गई। स्वराज पार्टी की बात करेंगे हम लोग। 1927 में स्वराज पार्टी का गठन हो गया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद कांग्रेस के कुछ नेता नाराज हो गए कि गांधी जी बिना अहिंसा के कैसे युद्ध लड़ा जाएगा, कैसे अंग्रेजों को भगाया जा सकता है, अंग्रेज मानने वाले तो है नहीं, महाथेतर हैं। तो इसी विचारधारा से एक नया विचारधारा आया और मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, चितरंजन दास खुद को अलग कर लिए। चितरंजन दास को दीनबंधु कहा जाता है, ठीक है, देशबंधु, सॉरी देशबंधु कहा जाता है, दीनबंधु सी एफ एंड्रूज को कहा जाता है। इन्हें परिवर्तनवादी कहा गया क्योंकि ये विधानमंडल में प्रवेश करके आंदोलन को बढ़ा, आगे बढ़ाना चाहते थे। ये चाहते थे कि विधानमंडल में पहले एंट्री मारो और उसके बाद अंग्रेजों को वहीं पर सबक सिखाओ। वहीं दूसरी तरफ जो अपरिवर्तनवादी थे, जिसमें सी राजगोपालाचारी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, ये सब विधानमंडल में प्रवेश नहीं चाहते थे, ठीक है। ये चाहते थे कि हम लोग ऐसे ही युद्ध कर, मतलब छोटा-छोटा आंदोलन करके, आंदोलन करके, देशव्यापी आंदोलन करके हम लोग अंग्रेज़ों को भारत छोड़ने के लिए मजबूर करेंगे। लेकिन सी आर दास और मोतीलाल नेहरू का मानना था कि हम लोग घुस के उसके माद में घुसेंगे, विधानमंडल में घुसेंगे, उसके बाद वहाँ कब्जा करेंगे सीटों पर, और उसके बाद धीरे-धीरे अपने कानून को लाएंगे, तब जाके अंग्रेज़ को मजबूर होकर भारत छोड़ना पड़ेगा। कांग्रेस का 1922 का गया अधिवेशन, बिहार में गया अधिवेशन हुआ। बिहार में दो अधिवेशन हुआ, एक बांकीपुर में 1912 में हुआ था जो एन सी गोवल, गोवलकर के नेतृत्व में हुआ था, यानी उनकी अध्यक्षता में। दूसरा 1922 में गया अधिवेशन हुआ जिसकी अध्यक्षता सी आर दास ने, चितरंजन दास ने किया था। इसमें गया अधिवेशन में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने कांग्रेस से त्यागपत्र दे दिया और इन लोगों ने एक अलग पार्टी बना ली जिसका नाम रखा स्वराज पार्टी। मार्च 1923 को इलाहाबाद में कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी की स्थापना की और इसके अध्यक्ष रहे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव बने। सचिव कौन बने स्वराज पार्टी के?
तो मोतीलाल नेहरू और अध्यक्ष बने चितरंजन दास। नवंबर 1923 के चुनाव में स्वराज पार्टी ने केंद्रीय विधानमंडल में 101 सीटों पर, जैसा कि इन लोगों का लक्ष्य था, 101 सीट में से 42 सीटों पर इन लोगों ने कब्जा जमाया। प्रांतीय विधानमंडलों में स्वराज्यों को मध्य प्रांत में स्पष्ट बहुमत, बंगाल में और ये सबसे बड़े दल के रूप में और बम्बई तथा उत्तर प्रदेश में संतोषजनक स्थिति के रूप में सफलता मिली। यानी 101 में 42 सीट ये जीत कर आए, जिसमें सबसे ज़्यादा ये बंगाल में ये सबसे बड़े दल के रूप में उभर कर सामने आए और इनको मध्य प्रांत में स्पष्ट बहुमत मिला था। स्वराज पार्टियों की स्वराज पार्टी की एक और बड़ी उपलब्धि थी कि 1925 में विट्ठल भाई पटेल को केंद्रीय विधानमंडल का अध्यक्ष चुन लिया गया, यानी धीरे धीरे ये लोग इंटर करते चले गए। ठीक है, 16 जून 1925 में सी आर दास की मृत्यु हो गई और उसके बाद स्वराज पार्टी कमजोर पड़ गया, नहीं तो स्वराज पार्टी और आगे बढ़ता। 1925 में तो विट्ठल भाई पटेल असेंबली केंद्रीय सेंट्रल असेंबली के अध्यक्ष भी चुन लिए गए थे, लेकिन 16 जून 1925 को जैसे ही सी आर दास की मृत्यु होती है उसके बाद स्वराज पार्टी कमजोर पड़ने लगा। बीच में फिर आ गया क्रांतिकारी आंदोलन का एक दूसरा चरण आ गया और इसमें 1924 से 1934 के बीच 10 सालों का ये संघर्ष है। अक्टूबर 1924 में सचिन नाथ सान्याल, योगेश चटर्जी और राम प्रसाद बिस्मिल ने कानपुर में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन HRA की स्थापना 1925 में की गई। इस संस्था ने 9 अगस्त, प्रश्न पूछा जाएगा किसके द्वारा किया गया, तो ज़्यादातर नाम जो आता है वो सचिन नाथ सान्याल और राम प्रसाद बिस्मिल का आता है। योगेश चटर्जी का भी नाम याद रखेंगे। कहाँ पर की गई? कानपुर में की गई। कब की गई? तो अक्टूबर 1924 में की गई। इस संस्था ने 9 अगस्त 1925 को क्या किया? काकोरी कांड किया, जिसको अब काकोरी ट्रेन एक्शन के रूप में जाना जाता है। इस समय, उस समय इसको काकोरी षड्यंत्र केस कहा जाता था। काकोरी नामक स्थान पर 8 डाउन ट्रेन पर डकैती इन लोगों ने डाली और सरकारी खजाने को लूट लिया। इस घटना को का, काकोरी कांड कहा जाता है। इस घटना में राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, रोशन लाल, राजेंद्र लाहिरी को क्रमशः गोरखपुर, यानी मिलान करने का प्रश्न आ जाएगा कि राम प्रसाद बिस्मिल को कहाँ फांसी दी गई? गोरखपुर में। अशफाकुल्ला खां को फैजाबाद में, ठीक है, रोशन लाल को इलाहाबाद में और राजेंद्र लाहिरी को गोंडा में फांसी दी गई। चंद्रशेखर आज़ाद यहाँ से भागने में सफल हुए। सितंबर 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में, जो उसका नाम बदल गया है, अरुण जेटली क्रिकेट स्टेडियम हो गया, इसमें हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना, यानी एच आर ए का नाम बदलकर अब इन लोगों ने कर दिया H S R A, Hindustan Socialist Republican Association. 1924 में एच आर ए बना था, जो सचिन नाथ सान्याल और योगेंद्र चटर्जी और इसके अलावा आपका राम प्रसाद बिस्मिल तीनों के सहयोग से कानपुर में बना था। दिल्ली में जाकर जो है एच एस आर ए बना, जिसकी स्थापना जो है भगत सिंह, सुखदेव, भगवती चरण बोहरा और चंद्रशेखर आज़ाद ने मिलकर किया। 1928 में साइमन कमीशन का विरोध करते समय पंजाब केसरी लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है लाठीचार्ज के कारण, और भगत सिंह, राजगुरु और चंद्रशेखर ने इसका बदला सैंडर्स की हत्या करके लिया। 17 दिसंबर 1928 को इसकी हत्या कर दी। किसकी? सैंडर्स की हत्या कर। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को दिल्ली के सेंट्रल असेंबली में बम फेंका। किस बिल के खिलाफ? पब्लिक सेफ्टी बिल और ट्रेड डिस्प्यूट बिल के खिलाफ जो है उस पर बहस चल रही थी वहाँ पर, और इसी दौरान इन लोगों ने बम फेंका, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। इसी समय भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। मोहम्मद इकबाल ने अपनी पुस्तक बंग ए दर्रा में इनकलाब शब्द का प्रयोग किया है। 23 मार्च 1931 को, देखिए इनको बम फेंकने के आरोप में नहीं, इनको लाहौर षड्यंत्र केस में 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी गई। 27 फरवरी 1931 को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में, 27 फरवरी 1931 को इलाहाबाद के अल्फ्रेड पार्क में पुलिस मुठभेड़ के दौरान चंद्रशेखर आज़ाद ने खुद को गोली मार ली। बंगाल में सूर्य सेन ने इंडियन रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना की। इंडियन रिपब्लिकन आर्मी आईआरए की स्थापना सूर्य सेन, जिनको मास्टर दा कहा जाता है, इन्होंने 18 अप्रैल 1930 को किया था। 18 अप्रैल 1930 को चटगांव शस्त्रागार में धावा बोला और इसको चटगांव शस्त्रागार कांड कहा जाता है। कुछ समय बाद सूर्य सेन को पकड़कर फांसी दे दी गई। सचिन नाथ सान्याल ने बंदी जीवन, भगवती भगवती चरण बोहरा ने फिलॉसफी ऑफ बॉम्बे नामक पुस्तक की रचना की। बीना दास ने 1932 में कलकत्ता अधिवेशन कलकत्ता अधिवेशन में ये ना इन्होंने यहाँ पर भाग लिया था। तो यहाँ पर बीना दास ने जो है 1932 में कलकत्ता में दीक्षांत समारोह में इन्होंने गवर्नर पर गोली चलाई थी, ठीक है। तो ये दूसरा आप, ये आपका जो है तीसरे जो है राष्ट्रवादी चरण का पहला पार्ट समाप्त हुआ। इसके बाद दूसरा जो पार्ट आएगा उसमें हम लोग साइमन कमीशन से आगे देखेंगे, तो आगे चर्चा करेंगे। धन्यवाद।